Hello friends, this is Golden Kumar and welcome to my channel. तो आज देखिए एक हम लोग फ्रेश टॉपिक का स्टार्ट कर रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम है यहाँ पे ताम्रपाषाण काल। तो ताम्रपाषाण काल को देखने से पहले हमने ऑलरेडी, ठीक है, पीछे से हम लोग काफ़ी ब्रीफली हम लोग देखते आ रहे हैं। तो जो भी मुझसे नए लोग जुड़ रहे हैं, अगर हिस्ट्री को बहुत अच्छे से स्टडी करना चाह रहे हैं, ब्रीफली स्टडी प्रीलिम्स मेंस को ध्यान में रख के करना चाह रहे हैं, तो पीछे के लेक्चर को भी देखते आएँ। आपको प्ले लिस्ट में नीचे आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में, ठीक है, उसका लिंक मिल जाएगा। तो अब देखिए, अब इस ताम्रपाषाणीन काल में हमें इन सारे डायमेंशनों को शामिल मैंने किया है, जैसे कि इसकी भूमिका क्या है, प्रकार क्या है, इसके प्रमुख क्षेत्र कौन है, बस्ती प्रारूप यहाँ का कैसा था, सामाजिक धार्मिक अर्थव्यवस्था क्या थी यहाँ पे, कला एवं शिल्प क्या था। तो कुल मिला के देखिए यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस पूछने की जो संभावना बनती है यहाँ पे, हर तरीके से यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। और इसमें आज हम लोग मैप के साथ देखेंगे अब से, ठीक है, जो भी इम्पोर्टेंट जो तथ्य वगैरह होते हैं मैप को ध्यान में अगर देखते हैं तो जल्दी हमें क्लियर हो जाता है, पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब जब करते हैं आप लोग तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है। साथ में इस बेल आइकन को भी प्रेस करें और इन सारे ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भूमिका में, ठीक है। नंबर 1 यहाँ पे भूमिका की अगर हम लोग बात करें तो देखिए अभी तक जो चल रहा था, ठीक है, पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पे जो भी हम लोग स्टडी कर रहे हैं, और इन पुरातात्विक साक्ष्यों में अब यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि जो भी मिल रहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा कोई ठोस नहीं है कि जो है यही है, जो भी इसकी प्रामाणिकता है यही है, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है यहाँ पे कि जो भी ये प्राचीन भारत को कितने बार लोग बोलते हैं कि अनुमान के आधार पर भी इसे लिखा गया है। तो हम लोग इसको ऐसे ही स्टडी करेंगे और एग्जाम में देखिए तथ्यात्मक दृष्टिकोण से ये सब टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं यहाँ पे। तो लास्ट क्लास हम लोगों ने देखा हुआ था कि नवपाषाण काल के जो अंत हमने उसका कर दिया था, और उसी नवपाषाण काल के अंत के बाद यहाँ पे अब एक नया चीज़, ठीक है, आध इतिहास जो शुरू होता है। इस आध इतिहास में मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि पुरातात्विक स्रोत तो है यहाँ पे, लेकिन लिखित जो साक्ष्य है, ठीक है, इसको पढ़ा नहीं गया है। और इसी आध इतिहास के अंतर्गत कहीं न कहीं ये ताम्रपाषाणीन काल हो गया, उसके बाद से हड़प्पा काल वगैरह सब आ जाएगा। तो देखिए अब ये जो ताम्रपाषाणीन जो काल है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल ये आप अगर इसको हड़प्पा काल में इंक्लूड करके चले तो इसमें कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि हड़प्पा काल में भी तांबा का उपयोग जम के हुआ है, वैदिक काल में भी तांबा का उपयोग जम के हुआ है। तो इसीलिए इसे ताम्रपाषाणीन काल के नाम से इसे जाना जाता है। अब यहाँ से देखिए हुआ क्या, एक क्रांतिकारी दौर अब यहाँ पे आया कि एक नए धातु की यहाँ पे खोज हो गई, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब इस नई धातु की जो खोज हो गई, इसी नई धातु का नाम क्या हो गया, तांबा हो गया। और इसी के साथ अब कहा जा रहा है कि तांबा का प्रयोग करके मानव ने सभ्यता के इतिहास के मार्ग पे आगे बढ़ाया, क्योंकि अभी तक देखिए जो भी औजार हथियार जो भी बनाए जा रहे थे, या तो लकड़ियों से बनाए जा रहे थे, पत्थरों से बनाए जा रहे थे, या फिर आगे आते आते हथियारों जो हड्डियों से भी बनाए जाने लगे। लेकिन यहाँ पे देखिए अब तांबा है, तांबा कहीं ना कहीं इन सब से एक मजबूत धातु के रूप में है। अब इससे आप आसानी से, ठीक है, इसको आप मोड़ सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं, या फिर अन्य सारी गतिविधियों में आप इसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से वे लोग बेहतायत रूप में इसको यूज करने लगे। अब कुछ है नहीं यहाँ पे देखिए, ताम्र प्लस जो पाषाण है, पाषाण, ठीक है, पत्थर का तो जो भी औजार है यूज किया ही जा रहा है, तांबा का भी यहाँ पे उपयोग जम के किया जा रहा है। अब यहाँ से तांबे से भी कई प्रकार की वस्तुएं यहाँ पे बनने लगी और इस संस्कृति में कहा जा रहा है कि तांबा को खोज लिया गया था, लेकिन अधिकांशतः उपकरणों का यहाँ पे पाषाण जो पत्थर के बने हुए थे उसका भी यहाँ पे चल रहा था। कुछ तथ्यात्मक चीज़ है यहाँ पे कि तांबे का सर्वप्रथम जो प्रयोग है यहाँ पे 5000 ईसा पूर्व में किया गया था, ध्यान रखिएगा, बीसी की बात की जा रही है यहाँ पे। और ताम्र पाषाण काल के लोग प्रमुख रूप से यहाँ पे ग्रामीण समुदाय के थे, क्योंकि ये जो सभ्यता है देखिए नौ पाषाण काल में, ठीक है, लोग अस्थायी रूप से कृषि करने लगे, घर और बस गए। अब धीरे धीरे देखिए वहाँ पे घर बसते बसते मोहल्ला, ठीक है, बड़ा होते गया, बड़ा होते गया। अब वही मोहल्ला कहीं ना कहीं यहाँ पे ग्रामीण समुदाय में कन्वर्ट होते गया। अब नेक्स्ट है यहाँ पे प्रकार की हम लोग बात करते हैं। देखिए फ्लो चार्ट से स्टडी करने पे यही एक फ़ायदा है कि आपको भटकने नहीं देता है, ठीक है। तो इस तरह की गतिविधि आप लोग कोशिश कीजिए, पेन कॉपी आप लोग भी उठाइए और इसको इसको नोट करने की कोशिश कीजिए। अब प्रकार की यहाँ बात करें यहाँ पे तो देखिए हड़प्पा पूर्व, ठीक है, इसके पहले भी तांबा का प्रयोग हो रहा था। उसके बाद से हड़प्पा सभ्यता एवं सम जो कालीन ताम्र पाषाण जो संस्कृति है यहाँ पे भी तांबा का प्रयोग हो रहा था। और तीसरा है यहाँ पे उत्तर हड़प्पाई ताम्र पाषाण संस्कृति, मीन्स हड़प्पा काल का अंत अंत होते भी वहाँ पे भी तांबा का प्रयोग हो रहा था। अब इन कुछ क्षेत्रों को हम लोग देख लेते हैं क्या क्या है और इसकी टाइमलाइन थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। तो पहला है यहाँ पे हड़प्पा संस्कृति, ताम्रपाषाण संस्कृति भी इसे बोला जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हड़प्पा काल में तांबा का उपयोग बहुतायत रूप में प्रयोग उसका किया गया है। इसका अगर हम लोग डेट की बात करें, डेट को लेकर देखिए अलग अलग बुक में, ठीक है, अलग अलग डेट दिया रहता है। तो यहाँ पे 200-400 सालों का यहाँ पे गैप बहुत मायने नहीं रखता है, ध्यान रखिएगा। तो 4000 ईसा पूर्व से लेके 2600 ईसा पूर्व तक यहाँ पे कहा जा रहा है कि सोथी संस्कृति बीकानेर वाले क्षेत्रों में, और दूसरी है यहाँ पे झुककर झाकर संस्कृति यहाँ पे सिंध वाले क्षेत्रों में, यहाँ पे शुरुआत में हमें दिखाई देती है। फिर दूसरी हम लोग बात करते हैं यहाँ पे हड़प्पा कालीन संस्कृति, यहाँ पे जो एक थोड़ा सा एक उससे डेवलप स्टेट दिखाई दे रहा है यहाँ पे 2600 से लेके 1800 ईसा पूर्व तक। ये जो हड़प्पा काल का बहुत ही एक गोल्डन टाइम है, ठीक है। नगरीकरण जो सभ्यता यहाँ से चल पड़ी है, कुछ एक क्षेत्रों को यहाँ पे हम लोग देख लेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता को यहाँ पे कांस्ययुगीन सभ्यता भी कहा गया है। अब सिंपल चीज़ है यहाँ पे, क्योंकि कांसे की जो सबसे पहले यहाँ पे अभी जो पुरातात्विक स्रोतों के द्वारा जो खोज की गई है, ठीक है, ये कहाँ से मिला गया है, हड़प्पा में पाया गया है। अब आइए नेक्स्ट है यहाँ पे थर्ड नंबर है यहाँ पे उत्तर हड़प्पा संस्कृति। इसकी टाइमलाइन की अगर हम लोग बात करें तो 2000 से लेके 1400 ईसा पूर्व के बीच ये समय है। इसमें कुछ क्षेत्र हैं, देख सकते हैं आप, मालवा, कायथ, एरड़, जोरवे हैं। अब देखिए जो भी क्षेत्र देखे यहाँ पे तो मैंने आपको बताया नहीं। अब प्रमुख क्षेत्रों में यहाँ प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो प्रमुख क्षेत्र में आप देख सकते हैं सबसे पहले दक्षिण पूर्वी राजस्थान में जो इम्पोर्टेंट जगह है उसको हम लोग देखते चलेंगे, आहार एवं गिलुंद है। पश्चिमी मध्य प्रदेश में मालवा, कायथ तथा एरड़ है। पश्चिमी महाराष्ट्र में अहमदनगर के जोरवे, नेवासा, दैमाबाद, चंदौली, सोनगांव, इनामगांव, ये सभी जोरवे संस्कृति के हैं। नेक्स्ट यहाँ पे पूर्वी भारत, इसमें पूर्वी भारत में जो गंगा तटवर्ती जो इलाका है, चिरांद के जो अलावा है, वर्धमान जिले के पांडु रजार है, ढीबी और पश्चिमी बंगाल के बीरभूम जिले में यहाँ पे 22 दल है। अब आइए इनको थोड़ा सा मैप में हम लोग मार्क करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे बात किया गया, ठीक है, दक्षिण पूर्वी राजस्थान का, फिर जो मध्य भारत का, उसके बाद से दक्षिण जो पश्चिम, ठीक है, भारत की यहाँ पे बात की गई, पूर्वी क्षेत्रों की बात की गई, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे हम लोगों ने मार्क कर लिया। अब इसमें कुछ एक जगहों को आप देख सकते हैं, आगे भी मैंने मैप ऐड किया हुआ है, उसमें भी आपको बहुत स्पष्ट तरीके से दिखाया गया है कि कौन चीज़ कहाँ कहाँ पे किन किन क्षेत्रों से पाया गया है। तो यहाँ पे बेसिकली देख सकते हैं आहार गिलुंद के देखा हमने, मालवा देखा, कायथा दिया देखा था, ठीक है, नासिक, जोरवे, दायमाबाद, ये सारा यहाँ पे देखिए मैप में अब कभी आप लोगों को भूलेगा नहीं, स्पष्ट रहेगा।
उसके बाद यहाँ पे है ताम्रपाषाण युग के स्थल। अब कहाँ कहाँ पे ताम्रपाषाण युग जो फैला हुआ था, अब देखिए, अब जो भी स्थल फैला हुआ है पीछे से अगर आप कंपेरिजन करेंगे तो उससे ये क्षेत्र काफ़ी बड़ा दिखाई देगा। लगभग देखिए यहाँ पे बलूचिस्तान में, ठीक है, बलूचिस्तान वाला जो भाग है इधर पंजाब के तरफ, उसके बाद यहाँ पे सॉरी यहाँ पाकिस्तान की तरफ, उसके बाद आप देख सकते हैं इधर सिंधु हो गया, ठीक है, आमरी, कोट दिजियान सभ्यता। राजस्थान में काफ़ी बड़ा क्षेत्र आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पश्चिमी महाराष्ट्र में यहाँ पे देख सकते हैं जोरवे है, ठीक है, जोरवे में यहाँ पे इसके अंतर्गत कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्षेत्र हैं। पश्चिमी मध्य प्रदेश में मालवा, उत्तर प्रदेश में यहाँ पे अतरंजी खेड़ा, ये सारे चीज़ एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अब बारी बारी से हम लोग देखते हैं कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान में आहार एवं गिलुंद में क्या क्या है, और इसके अलावा जो दक्षिण जो पूर्वी क्षेत्र है यहाँ पे राजस्थान के कौन कौन इम्पोर्टेंट प्लेस हो सकते हैं जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले देखिए आप दक्षिण, ठीक है, थोड़ा सा हम लोग उत्तर की तरफ चलते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबर 5 यहाँ पे दिया है झोब। यहाँ से क्या कहा जा रहा है कि बड़ी संख्या में मातृदेवी और लिंग चिन्हों की आकृति मिली है। उसी तरीके से यहाँ पे राणा घुंडई है, यहाँ पर उत्खनन में संस्कृति के 5 चरण पाए गए हैं। यह स्थल झोब संस्कृति से संबंधित है। उसी तरीके से देखिए यहाँ पे मार्क दिया गया है, ठीक है, नंबरिंग दिया गया है, ये कौन कौन सा क्षेत्र है, जैसे क्वेटा है, किमीदल, मोहम्मद है। आप लोग पॉज करके इसको देख लीजिएगा। कोटदीजी यहाँ पे, ठीक है, कोटदीजी में यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से मातृ देवी का भी साक्ष्य मिला है। उसके बाद यहाँ पे किमीगुल से यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस स्थल से ईंटों से निर्मित भवन निर्माण संस्कृति के भी अवशेष मिले हैं। झुककर झाकर जो संस्कृति है यहाँ पे परवर्ती हड़प्पा स्थल के रूप में इसे जाना गया है। आमरी से कहा जा रहा है कि यहाँ से अन्नागार का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। आमरी के लोगों द्वारा चाक निर्मित मृद भांडों का भी प्रयोग किया जाता था। इसके अलावा यहाँ पे कहा जा रहा है कि कालक्रम अनुसार भारत में हड़प्पा की कांस्य संस्कृति पहले और अधिकांश ताम्रपाषाण युगीन संस्कृति बाद में आती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ध्यान रखिएगा। अब आइए कुछ और भी क्षेत्रों की यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। कहा जा रहा है कि बनास घाटी में स्थिति होने के कारण इसे बनास संस्कृति भी बोला गया है। तो जो बनास नदी है, ठीक है, मध्य प्रदेश वाला यहाँ पे जो बॉर्डर वाला इलाका है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, बनास नदी के आसपास के क्षेत्र है, इसीलिए इसे बनास संस्कृति भी कहा गया है। इसके अलावा यहाँ पे कहा जा रहा है कि आहाड़ का प्राचीन नाम तांबवती अर्थात तांबा वाली जगह है। यहाँ के मकान पत्थर की चार दीवारी से घिरे हुए मिले हैं। आहाड़ के पास गिलुंद में मिट्टी की इमारत बनी हुई है, पर कहीं कहीं पक्की ईंट भी लगी है।
गिलुंद में यहाँ पे तांबे के टुकड़े भी पाए गए हैं वर्तमान समय में। और नेक्स्ट यहाँ पे आहाड़ संस्कृति अन्य ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों से भिन्न है, क्योंकि दूसरे केंद्रों पर लाल व काले लेप के मृदभांड बने हैं, जबकि यहाँ पे इस लेप के ऊपर सफ़ेद रंग से चित्रकारी की गई है। वैसे ही यहाँ पे कि आहार के लोग पत्थर निर्मित गुहों में रहते थे, ठीक है, माने घरों पे रहते थे यहाँ पे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट तथ्यात्मक चीज़ें हैं, इसे आप लोग 2-3 बार देखिएगा, नोट कीजिएगा और इसे लिख लीजिएगा, एग्जाम में डायरेक्ट आ जाता है यहाँ से। दूसरा यहाँ पे हमने देखा था पश्चिमी मध्य प्रदेश, इसमें शामिल है मालवा, कायथ, एरण तथा नवदा टोली। तो यहाँ आप मैप में देख सकते हैं कुछ क्षेत्रों को यहाँ पे दिया गया है, जैसे कायथा है, नवदा टोली है, मालवा है, यहाँ पे आहाड़ है। अब यहाँ पे क्या मिला आहाड़ में? आहाड़ का प्राचीनतम नाम ताम्रवती था। यहाँ से प्राप्त मकानों में गंदे पानी की निकासी के लिए वैज्ञानिक पद्धति स्थापित किया गया था, इसे चक्रकूप के नाम से जाना गया। उसी तरीके से यहाँ पे गिलुंद में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ईंटों के बने एक विशाल भवन के अवशेष प्राप्त हुए हैं और साथ में अग्निकूट का साक्ष्य भी मिला है। कायथ में कहा जा रहा है कि यहाँ तांबे की चूड़ियाँ, कुल्हाड़ियाँ एवं तांबे की छीनें मिली है। यहाँ से प्राप्त मृदभांड काले एवं लाल रंग के होते थे। नौदा टोली से गेहूं, धान और दाल की खेती करते थे, ये साक्ष्य मिले हैं। लगभग ये सभी अनाज महाराष्ट्र में नर्मदा नदी के तट पर स्थित नौदा टोली में पाए गए हैं। उसी तरीके से यहाँ पे मालवा है कि मालवा संस्कृति अपने मृदभांडों की उत्कृष्टता के लिए जानी जाती है। मालवा संस्कृति का प्रसार जो है, प्रसार, ठीक है, महाराष्ट्र क्षेत्र में भी है। लास्ट में यहाँ पे जोरवे दिया हुआ है। इस स्थल की प्रमुख विशेषता टोटीदार पात्र है, टोटीदार टोटी लगा हुआ। अब आइए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को और भी यहाँ पे देख लेते हैं कायथ संस्कृति का, चूँकि एग्जाम में सब काफ़ी इसकी चर्चा की जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या क्या है। यहाँ पे कुछ तथ्यात्मक चीज़ें हैं कि कायथ जो है यहाँ हड़प्पा संस्कृति का समकालीन है। इसके मृदभांडों में हड़प्पाई प्रभाव भी दिखाई देता है और इस संस्कृति की लगभग 40 बस्तियाँ मालवा क्षेत्र से प्राप्त हुई है, जो अत्यंत छोटी छोटी है। नेक्स्ट यहाँ पे कायथा के एक घर में तांबे के 29 कंगन और 2 अद्वितीय ढंग की कुल्हाड़ी भी पाई गई है और इस स्थान में स्टेटाइट और कार्नेल जैसी कीमती पत्थर की गोलियों के हार पात्रों में जमा पाए गए हैं। कुछ बर्तन वगैरह हो गया, पात्र। नेक्स्ट, ताम्रपाषाणीन संस्कृतियों में कायथ संस्कृति सबसे पुरानी है और कायथ संस्कृति 500 ईस्वी तक अस्तित्व में रही और यह चंबल नदी वाला क्षेत्र है यहाँ पे। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि जो ताम्रपाषाणीन जो संस्कृति है, कहा जा रहा है कि कायथ संस्कृति सबसे पुरानी है। ये देखिए 500 ईसा पूर्व तक, लगभग आप कह सकते हैं 6ठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास इसका अस्तित्व रहा है।
नेक्स्ट यहाँ पे नौदा टोली, ठीक है, नौदा टोली महाराष्ट्र के क्षेत्रों में इंदौर के निकट इसका जो उत्खनन HD Sankalia ने कराया था, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। यहाँ से क्या मिला है तो मिट्टी, बांस एवं फूस के बने चौकोर एवं वृत्ताकार का घर मिले हैं। यहाँ के मूल मृदभांड काले रंग के हैं, पर ज्यामितीय आरेख जो है उत्कीर्ण किया गया है। इससे क्या पता लग रहा है कि उनको बहुत अधिक पढ़ने, ठीक है, जो लिपि की जो बात की जाती है वो यहाँ पे दिखाई नहीं देती है। नेक्स्ट यहाँ पे मालवा, यहाँ पे रूढ़ शैली में बनी वृषभ मूर्तिका है, ठीक है, बैल की मूर्तिका है। यह सूचित करती है, ठीक है, कि सांड धार्मिक पंथ का वहाँ पे प्रतीक था। कुछ कुछ जो सिंबॉलिक चीज़ यहाँ पे दिया गया है, देखिए अब इससे क्या पता लग रहा है वर्तमान में अगर आप इसको थोड़ा सा को रिलेट करेंगे तो वर्तमान में अब जो भी चीज़ें हम यूज कर रहे हैं, अगर मान के चलिए कुछ भूकंप आ गया, कुछ आ गया, ये सारी चीज़ें अगर रह गई, नीचे दब गई, तो आने वाले समय में जो लोग भी इसको पाएंगे तो उससे तो अंदाज़ा लगा लेंगे ना कि अगर वहाँ पे ये चीज़ अगर बहुतायत मात्रा में मिल रही है तो इसका मतलब कि उस समाज में उसका यूज किया जाता था। तो इसी तरीके से जो भी पूर्व पुरातात्विक लोग हैं, इतिहासकार लोग हैं, इसी तरीके से वे लोग भी कोरिलेट करने की कोशिश करते हैं और अपने इतिहास को लिखते हैं। अब बात करते हैं हम लोग पश्चिमी महाराष्ट्र का, यहाँ पे जिसमें अहमदनगर के जोरवे, नेवासा, दैमाबाद, चंदौली, सोनगांव, इनामगांव, प्रकाश और नासिक है। यहाँ कुछ क्षेत्रों को इंडिकेट किया है। देखिए इनाम गांव से कहा जा रहा है कि कच्ची मिट्टी के मकान व गोलाकार गड्ढों वाले मकान के साक्ष्य मिले हैं। दैमाबाद से ताम्र पाषाणीन कालीन सबसे बड़ी बस्ती जो वस्तुतः जोरवे संस्कृति से संबंधित थी। यहाँ कलश समाधान के, समाधान माने शव को दफनाने की जो प्रक्रिया होती है, तथा कलश को घरों के फर्श के नीचे दफनाने के प्रमाण मिले हैं। गंगेरिया में ध्यान रखिएगा 425 तांबे के औजार एवं हथियार तथा 102 चांदी के पत्र मिले हैं। उसी तरीके से यहाँ पे गणेश्वर में यहाँ से ताम्र सामग्रियों में सर्वाधिक शुद्ध ताम्र 90% होता था, सॉरी 99% होता था। तो देखिए तांबे की शुद्धता को इंडिकेट किया जा रहा है, इतना शुद्ध तो आज भी नहीं होता है। राजपिपला है, यह एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। तो मैप में देखिए अब यहाँ पे जो भी चीज़ आप देखेंगे उम्मीद है कि आप लोगों का जो ब्रेन है, ठीक है, काफ़ी लंबे समय तक आप लोगों का साथ देगा। अब कुछ इसमें तथ्यात्मक चीज़ों को हम लोग देख रहे हैं कि सभी पुरास्थल जोरवे संस्कृति के जो भी दैमाबाद, इनामगांव जितने भी है सारे हैं, अब तक ज्ञात 200 जोरवे स्थलों में गोदावरी का दैमाबाद सबसे बड़ा पाया गया है। और इसमें कहा जा रहा है कि आरंभिक ताम्रपाषाण अवस्था के इनाम गांव स्थल पर चूल्हों सहित बड़े बड़े कच्ची मिट्टी के मकान और गोलाकार गड्ढों वाले मकान होते हैं। इनाम गांव में 100 से अधिक घर, अनेक कब्रें पाई गई हैं। यह बस्ती किलाबंद है और खाई से घिरी हुई है। इनाम गांव में मातृदेवी की प्रतिमा मिली है जो पश्चिम एशिया में पाई जाने वाली ऐसी प्रतिमा से मिलती है कि हो सकता है कि कुछ न कुछ संबंध हो।
दैमाबाद में कांसे की निर्मित वस्तुएं प्राप्त हुई हैं और इनाम गांव में कुंभकार, धातुकार, हाथी दांत के शिल्पे, चूना बनाने वाले ठीक है, खिलौने, मिट्टी, ये सब जो भी यहाँ पे पाए जा रहे हैं, मैंने क्या दर्शा रहा है, कारीगरों के यहाँ पे उनकी जो दक्षता है उसको इंडिकेट कर रहा है कि कितने टैलेंटेड लोग होते थे। इन सारे चीज़ों को ये लोग बहुत ही निपुणता से बनाते थे। चौथा जगह है यहाँ पे गंगा, ठीक है, गंगा का जो क्षेत्र है यहाँ पे खासकर पूर्वी भारत की बात की जा रही है कि जो भी तटवर्ती है, जैसे चिरांद हो गया बिहार में, उसके बाद वर्धमान जिले के पांडु हजार देवी हो गया और पश्चिम बंगाल में बीरभूम जिले में भैंसदल। इसमें कुछ तथ्यात्मक चीज़ें हैं कि जहाँ पे खुदाई हुई है, जैसे बिहार में शनिवार मिला है, ठीक है, शनिवार में सोनपुर और ताराडीह तथा उत्तर पूर्वी प्रदेश में खैराडीह और नारायणा यहाँ पे। उसी तरीके से यहाँ पे है बिहार, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में रहने वाले लोग टोटी वाले जलपत्र जो होता है टोटी लगा हुआ, मोड़ीदार पस्तरिया और गोड़ीदार कटोरे बनाते थे। अब कुछ और भी बातें यहाँ पे कि दक्षिण भारत में कृषक की अपेक्षा चरवाहा संस्कृति का अधिक प्रमाण मिलता है, क्योंकि हम लोग देखेंगे कि जब ताम्रपाषाणीन काल चल रहा था भारत में, तो उसमें दक्षिण भारत में समझिए कि बहुत वे लोग क्या थे, पीछे थे। ताम्रपाषाण युग के लोग शिल्प कर्म में निसंदेह बड़े दक्ष थे और पत्थर का काम भी अच्छा करते थे। इसमें जैसे कि कार्नेलियन हो गया, स्टेलाइट और कार्टज क्रिस्टल जैसे पत्थरों के मनके या गुटकाए भी बनाते हैं। फिर कहा जा रहा है कि कई लोग यहाँ पे कताई बुनाई करते थे, क्योंकि कुछ साक्ष्य मिला है, चरखे और तकलियाँ मिली है। पश्चिमी महाराष्ट्र में चंदोली और नेवासा बस्तियों में कुछ बच्चे के गलों में तांबों के मनके का हार पहनाकर उन्हें दफनाया गया है, जबकि अन्य बच्चों की कब्रों में सामान के तौर पर कुछ बर्तन मात्र है। तो ये क्या है कि जो सामाजिक असमानता को क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं ये सूचित कर रहा है। दूसरी बात यहाँ पे महाराष्ट्र में मृतक को उत्तर दक्षिण की दिशा में रखा जाता था, किंतु दक्षिण भारत में पूरा पश्चिम की दिशा में। ये इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान रखिएगा। पश्चिम भारत में लगभग संपूर्ण समाधान प्रचलित था पूरी तरीके से, ठीक है, और जबकि पूर्वी भारत में आंशिक समाधान प्रचलित था, ठीक है। इसका इंग्लिश नाम है यहाँ पे एक्सटेंडल बैरियल, ठीक है, कंप्लीट जो समाधान होता है, और आंशिक समाधान यहाँ पे फ्रैक्शनल बैरियल। इस काल में मनुष्य माने ताम्रपाषाणीन काल में गेहूं, धान व दाल की कृषि करने में प्रवीण हो गया था। ताम्रपाषाण काल के लोग देखिए हमने कई जगहों से वस्त्र के छाक साक्ष्य मिला है। साथ में लोग पूजा करते थे मातृदेवी की।
सांड जैसे चीज़ों का प्रतीक पाया गया है। और 1200 ईसा पूर्व के लगभग ताम्रपाषाणी संस्कृतियाँ कहा जा रहा है कि विलुप्त हो गई। वही हड़प्पा काल को कोरिलेट करके बोला जाता है। इतिहासकारों में बहुत सारा मतभेद है इसमें। ताम्रपाषाणीन बस्तियों के लुप्त होने का प्रमुख कारण अत्यल्प वर्षा माना जाता है कि कम से कम वर्षा हुई होगी। हड़प्पा काल को भी, ठीक है, इसी में कोरिलेट किया जाता है, उसके भी पतन होने के कारण एक कम वर्षा भी माना जाता है। चित्रित मृदभांडों का प्रयोग सबसे पहले ताम्रपाषाणिक काल के लोगों ने ही किया था और सर्वप्रथम ताम्रपाषाण काल के लोगों ने ही प्रायद्वीपीय भारत में बड़े बड़े गांव बसाए थे। और साथ में ताम्रपाषाण स्थलों से हल फावड़ा मिले हैं, जो कि लग रहा है कि लोग कृषि कर्म या अन्य गतिविधियां भी करते थे। सबसे बड़ी ताम्र निधि मध्य प्रदेश के गुंगेरिया से प्राप्त हुई है, जो 424 तांबे के उपकरण और 102 चांदी के पत्थर मिले हैं। तो मैप में हमने देखा होगा भी था। अब आइए कुछ मेंस के दृष्टिकोण से यहाँ पे कि उनकी बस्ती क्या थी, बस्ती प्रारूप क्या थी, हम थोड़ा सा देखते हैं इसे। अब देखिए, इतना सारा देखने के बाद यहीं से है एक एनालाइजिंग जो पावर है आपके अंदर आना चाहिए। कितने सारे स्रोतों को देख के आप बाल के, ठीक है, जो बोला जाता है कि बाल से आप खाल निकाल पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं। अब ये जो बिखरा हुआ टॉपिक था, जो तथ्यों में बहुत अधिक बटा हुआ था, अब इसको हमें समेटना है कि सबसे पहले ताम्रपाषाणीन काल की बस्तियाँ कैसे थी। तो क्या हमने देखा कि जो ताम्रपाषाणीन संस्कृतियाँ अपने स्वरूप से पूरी तरीके से हमें ग्रामीण सभ्यता नज़र आ रही थी। और आवास जो यहाँ पे जो बनाया गया था प्रायः देखिए घास फूस बांस बल्ली, ठीक है, ईंटों के भी मकान यहाँ पे पाया गया है। और साथ में कहा जा रहा है कि कुछ तथ्यात्मक चीज़ को अगर हम लोग जोड़ लें तो आहार संस्कृति के गिलिंद स्थान से पक्की ईंटों का भी हमें साक्ष्य मिला है, जो कि हमने ऊपर देखा हुआ था। तो इस तरीके से अगर कहा जाए तो ग्रामीण जो संस्कृति के नगरीय संस्कृति में रूपांतरण को संकेतिक होता हुआ मिलता है कि पहले घास फूस से बन रहा था, अब ईंटों से भी बनने लगा। इसी तरीके से यहाँ पे बात की जा रही है जोरवे संस्कृति को लेके कि जो जोरवे संस्कृति के इनाम गांव से योजना बस्ती, ठीक है, योजनाबद्ध बहुत बड़ी बस्ती का वहाँ पे निर्माण का साक्ष्य मिला है। और एक आवास के भीतर देखिए वहाँ पे हमने देखा था कि 4-5, ठीक है, बड़े कमरों का होना, ऐसा लग रहा है कि कोई ना कोई वहाँ का जो मुख्य प्रमुख व्यक्ति होगा, सरदार के रूप में आप समझ सकते हैं, उसकी भी उपस्थिति को सूचित करती है। और ये जो घर की जो बनावट है बड़ा या छोटा रूप में, ये कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो उस समाज में असमानता को भी सूचित करती है। तो बस्ती का प्रारूप से हमने इतने सारे निष्कर्ष निकाल लिए, सबको विश्लेषण करते चल रहे हैं।
दूसरी अगर बात की जाए यहाँ पे अर्थव्यवस्था की, तो अर्थव्यवस्था देखिए, अब ताम्रपाषाण कालीन की जो अर्थव्यवस्था की अगर बात आती है तो कितने लोगों का हाथ पांव फूलने लगता है कि क्या लिखें अब यहाँ पे क्या चल रहा था। तो देखिए घबराने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। जो भी उस समय की जो अर्थव्यवस्था थी, जैसे कि प्राथमिक एवं निर्वाह अर्थव्यवस्था, अब जो भी ये संस्कृतियाँ थीं ताम्रपाषाणीन जो संस्कृतियाँ प्राथमिक और निर्वाह अपने अर्थव्यवस्था से युक्त थी, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो भी नवपाषाण काल में कृषि हुआ, पशुपालन का विकास हुआ, उसका जो उन्नत स्वरूप यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है, पूरी तरीके से एक प्राइमरी सेक्टर के रूप में ये सारा चीज़ उभर रहा है। तो कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था को इंडिकेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है यहाँ पे। और अब देखिए यहाँ पे दो शब्द है, कृषि है, पशुपालन है। तो कहीं कहीं देखिए उस समय कृषि का तो महत्व बाद में बढ़ा, पशुओं का महत्व बहुत पहले सा था, जैसे कि गाय, भैंस, भेड़, बकरी, इन पशुओं को पाला जाता था। पशुओं का प्रयोग जो है यहाँ पे खदान जैसे चीज़ों में भी, खाने योग्य जैसे चीज़ों के लिए, दूध के लिए, ठीक है, इनको प्रयोग भी किया जाता था। इस प्रकार यहाँ पे कहा जा रहा है कि उत्पादन के साधन के रूप में यहाँ पे कृषि भी उतना ही उपयुक्त था और पशुपालन भी उतना उपयुक्त था। पशुओं का प्रयोग यहाँ पे कहा जा रहा है कि कृषि उत्पादन हल का प्रयोग किया जाने लगा, ठीक है। अब जो भी भूमि को जोतना है, ठीक है, भूमि को जोतने के लिए उसमें पशुओं का प्रयोग, हल का प्रयोग किया गया। कई जगह से हमें हल का भी साक्ष्य मिला हुआ था, जैसे कि नाम गांव में हमने पाया था, ठीक है, हल फावड़ा वगैरह मिला हुआ था। तो ये था पूरी हमारी अर्थव्यवस्था। तीसरी चीज़ की बात कर रहे हैं हम लोग वहाँ की जो सामाजिक दशा क्या थी। देखिए समाज कैसा था, तो समाज हमें चाहे हम लोग बस्ती के रूप में देखें, चाहे शवदान पद्धति के रूप में देखें, खान पान को लेके देखें, कृषि को लेके देखें, तो कहीं ना कहीं एक असमानतामूलक, विषमतामूलक हमें समाज दिखाई दे रहा है। तो क्या बात की जा रही है यहाँ पे कि सामाजिक प्रारूप एवं बस्ती प्रारूप, ध्यान रखिएगा, जो भी यहाँ पर था, यहाँ पे शवदान पद्धति जो है, जो भी लोग जब मर जाते थे उनको जो दफनाया जाता था, कई जगह आंशिक शवदान, कई जगह पूर्ण शवदान, ये कहीं ना कहीं उस समाज में मौजूद असमानता को दर्शा रहा है। जैसे कि जोरवे संस्कृति में यहाँ पे कुछ का क्षेत्र कहा जा रहा है कि 20 हेक्टेयर, तो कुछ बस्तियाँ 4 हेक्टेयर तक विस्तारित पाई गई थी। और उसमें इनाम गांव में जोरवे संस्कृति में जो एक जगह मिला हुआ था, आपको याद होगा, अभी जस्ट मैंने पढ़ाया हुआ है कि वहाँ पे जो उत्खनन हुआ तो उससे पता चला कि कबीलाई सरदार बस्तियों के केंद्र में रहता था, जबकि कारगर एवं कारगार, ठीक है, दूरवर्ती क्षेत्रों में रहते थे। ये भी कहीं ना कहीं देखिए उस समाज में मौजूद ये भी विषमता को दर्शा रहा है। और कहा जा रहा है कि बच्चों की अधिक शिशु मृत्यु दर, अधिक आभूषण में अलंकरण की प्रक्रिया, तो एक जगह बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे, ठीक है, दफना दिया गया है। बहुत सारे बच्चों के जो भी हड्डी वड्डियाँ मिले हैं, तो इससे क्या पता लग रहा है कि हो सकता है कि उस समय ये लोगों को भोजन नहीं मिला होगा, कुपोषण का लोग शिकार हो गए होंगे। और उसमें कुछ बच्चों को देखिए यहाँ पे आभूषण में, ठीक है, गहनों के साथ इनको दफनाया गया है। तो ये भी कहीं ना कहीं उस समाज में मौजूद सामाजिक असमानता को, सामाजिक भेदभाव को इंडिकेट कर रहा है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे धार्मिक विश्वास को लेके। अब धार्मिक विश्वास में देखिए, ठीक है, कई जगह मूर्तियाँ मिली, सांड का प्रतीक मिला। अब इससे अब हमें क्या पता लग रहा है कि हो ना हो उस समय के लोग धर्म में विश्वास करने लगे होंगे, देवी देवताओं में विश्वास करने लगे होंगे, क्योंकि जो भी विभिन्न स्थलों से मिली मूर्तियाँ यह स्पष्ट करती है पूरी तरीके से कि उस समाज में देवी देवताओं की उपासना की जाती थी। नारी मूर्ति अधिक मिली है, इसका मतलब कि नारी मूर्ति का, नारी देवी का महत्व अधिक होगा। उपासना के लोकप्रिय होने का कहीं ना कहीं संकेत मिलता है। इसी तरीके से शवदान पद्धति में जो सामग्रियों के साथ, घड़ों के साथ, आभूषणों के साथ दफनाया जा रहा है, इसका मतलब लग रहा है, ठीक है, कि पारलौकिक जीवन में भी उनका कहीं ना कहीं मान्यता है कि दूसरे लोक में भी कहीं ना कहीं जीवन है, दूसरे लोक में हम लोग जाएंगे। ये लौकिक होता है इस जीवन में और पारलौकिक मतलब दूसरे जीवन में। उसके बाद कहा जा रहा है यहाँ पे कि शव को दफनाते समय ये लोग कहीं ना कहीं पाँव का निचला हिस्सा क्या करते थे, काट देते थे, ताकि वो क्या हो जाए, भूत ना बन सके, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उस समाज में, ताम्रपाषाणीन कालीन समाज में अंधविश्वास जैसे चीज़ों ने यहाँ पे अपना घर बना लिया था। अब बात करते हैं हम लोग कला शिल्प को लेके। तो देखिए, कला एवं शिल्प को लेके अगर यहाँ पे बात किया जाए तो बहुत सारे जगहों से हमें मृदभांड मिला, आभूषण मिला, ठीक है। इससे क्या पता लग रहा है कि उस समय के जो कारीगर थे बहुत ही दक्ष थे यहाँ पे। जैसे कि जोरवे संस्कृति में टोटीदार जो जार मिला है, ठीक है, टोटीदार के जार के साक्ष्य मिले हैं। यह संस्कृति की जो है शिल्पगत कहीं ना कहीं विशिष्टता को दर्शा रहा है। और इस संस्कृति में लोग देखिए कताई बुनाई से परिचित थे। मालवा जैसे जगहों से चरखे का साक्ष्य मिला है और यह वस्त्र निर्माण को क्या कर रहा है, संकेतित कर रहा है। ताम्रपाषाणीन काल लोग धातु शिल्प में भी पूरे तरीके से निपुण थे। दैमाबाद से तो तांबे का जो हाथी है, ठीक है, तथा रथ चलाते हुए मनुष्य को भी वहाँ पे पाया गया। तो देखिए, बताने को तो बहुत सारा चीज़ है, क्योंकि ऊपर जो बिखरा हुआ टॉपिक था, जो विभिन्न स्थलों में हमने देखा हुआ था, उसको मैंने क्या किया, एक जगह इंटीग्रेट किया, ठीक है। अब इसी को आप कितने अच्छे तरीके से एग्जाम में लिख पाते हैं, कितना बेहतर आपका विश्लेषण कर पाते हैं, आपका आंसर राइटिंग भी आपका उतना ही शार्प होगा। तो देखिए, अब पीटी की तैयारी, मेंस की तैयारी कोई अलग अलग नहीं होती है, ठीक है। मेंस की तैयारी कीजिए, प्रीलिम्स की जो प्रिपरेशन है आपको कहीं ना कहीं अपने आप हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें थोड़ा इसीलिए हम लोग दोनों को फोकस करके चल रहे हैं ताकि हमारा मेंस का भी टॉपिक कवर हो जाए और प्रीलिम्स का भी टॉपिक कवर हो जाए, क्योंकि आज कल का जो एग्ज़ाम है, ठीक है, काफ़ी तथ्यात्मक चीज़ों में यूपीएससी भी अब पूछना शुरू कर दिया है, तो इसको इग्नोर किया नहीं जा सकता है। तो डेली के डेली देखिए, आप लोग यकीन मानिए, ठीक है, हम लोग डेली का डेली आपको पूरा जो हिस्ट्री का मैं जो भी एंशिएंट है, मेडेवल है, मॉडर्न है, आने वाले समय में आप लोग हमें सपोर्ट करिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, ठीक है, लाइक करिए, कमेंट भी करते रहिए, ताकि सिर्फ हिस्ट्री नहीं, जियोग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, जो भी इथिक्स है, साइंस टेक है, इन्वायरमेंट है, ऐसे ही हम लोग पूरा मेहनत करके आप लोगों को प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो once again thanks for watching, God bless you.